हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel the English Diary और मैं हूं आपका दोस्त विजय। आज हम यहां पर टीचिंग की बात नहीं कर रहे हैं, आज हम बात कर रहे हैं एक ऐसी भर्ती प्रक्रिया की जिसने वक्त तो इतना लगा दिया लेकिन अभी तक इसका कोई भी रिजल्ट सामने नहीं आया है। आज हम बात कर रहे हैं उत्तराखंड सहायक अध्यापक LT Teacher की, यानी assistant teacherLT ग्रेड की। और ये जो भर्ती प्रक्रिया है इसकी पूरी जानकारी मैं आज आपको इस वीडियो में दूंगा और आपको बताऊंगा कि कैसे उत्तराखंड सरकार द्वारा युवाओं के भविष्य को अधर में लटकाया जा रहा है। तो देखिए, जो एलटी परीक्षा है, जो कि assistant teacherLT ग्रेड की परीक्षा है, इसका जो एडवर्टीजमेंट है वो अक्टूबर 2020 में आ चुका था, जो कि 2020 की बात है। और इसकी परीक्षा कराई गई थी, एग्ज़ाम जो इसका कराया गया था वो था 8 अगस्त 2021, यानी 8 अगस्त 2021 को इसकी परीक्षा कराई गई थी, जिसे कि अब एक साल से ऊपर हो चुका है। और उसके बाद जो इसका रिजल्ट डिक्लेरेशन डेट है वो है थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2021, यानी 31 दिसंबर 2021 को इसकी अंतिम सूची यानी परिणाम घोषित हो चुका था। और 1431 पदों पर जो ये पोस्ट निकली थी, इस पे जो भी मेहनती छात्र थे वो अपना स्थान इस मेरिट लिस्ट पे बना पाए। और इसी भर्ती प्रक्रिया का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो हुआ 18 जुलाई से 28 जुलाई के बीच। लेकिन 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 मेन बात यहाँ पर ये, और अब इतना इंतज़ार करने के बाद भी जो चयनित छात्र है उन्हें सड़कों पे उतरना पड़ रहा है। अब आप हिसाब लगा लीजिए कि 31 दिसंबर को आए हुए रिजल्ट्स के बाद कैसे इस वक्त तक इंतज़ार किया होगा, यानी आज सितंबर का जो महीना है वो भी लगभग ख़त्म होने के कगार पे है, लेकिन अभी तक सरकार इनकी सुध नहीं ले रही है। और वजह क्या बताई जा रही है? नॉर्मली वजह पहले तो उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग पर चल रही इस वक्त अनियमितताओं की वजह बताई जा रही है, और दूसरा बताया जा रहा है कि सरकार का जो शासन प्रशासन से अभी इसकी अनुमति भी नहीं मिल रही है कि इन्हें नियुक्ति दी जाए। अब देखिए, यहाँ पर देखने वाली बात यह है, जिस भर्ती प्रक्रिया को हुए एक साल हो चुका है, जहाँ अभ्यर्थी चयनित होके, क्योंकि देखिए यहाँ पर एक शिक्षक भर्ती में एक आम आदमी नहीं बैठता है, उसमें नॉर्मली अगर आप देखें तो बहुत ज़्यादा क्वालिफिकेशन की नीड होती है। सबसे पहले बीएड एंट्रेंस क्लियर करना होता है और उसके बाद आप 2 वर्षीय बीएड करते हैं। बीएड करने के बाद आपको टीईटी पास करना पड़ता है, स्टेट लेवल का, सेंट्रल लेवल का। उसके बाद आप एलटी परीक्षा में बैठते हैं, जहां पर आपको एक बार फिर से अपना प्रदर्शन टॉप मेरिट्स पे लाना होता है। अब देखिए, इतना इंतज़ार करने के बाद भी कोई इनकी सुध नहीं ले रहा है। देखिए, मैंने आपको बताया कि एडवर्टीजमेंट, एग्जाम, रिजल्ट्स और डीवी हर एक चीज़ की जानकारी आपको दे चुका हूं, लेकिन अब स्थिति ये है कि इनकी जो परीक्षा है वो उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने कराई थी, जो कि इस वक्त सवालों के घेरे में है। लेकिन इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं है कि पिछले साल यानी 2021।
किस्म हुई भर्ती, जिसमें अभी तक किसी भी प्रकार की कोई भी अनियमितता की बात सामने नहीं आई है, उन छात्रों को सड़कों पे धरना प्रदर्शन करने, रैलियां निकालने, इस काम के लिए आप जो है विवश कर रहे हैं, ऐसा बहुत ही गलत है। आपको जल्द से जल्द इन्हें नियुक्ति देनी चाहिए। और दूसरी तरफ देखा जाए उत्तराखंड की सरकारी विद्यालयों की हालत कुछ खास नहीं है, क्योंकि विभिन्न विषयों के महत्वपूर्ण शिक्षक जो है वहाँ पर उपलब्ध नहीं है। इससे आप खुद ही सोच सकते हैं, जहाँ एक तरफ उत्कृष्ट विद्यालयों को बनाया जा रहा है, वहीं इस प्रकार की जो एक विरोधाभासी चीज़ हमें देखने को मिल रही है कि शिक्षक जो है सड़कों पे है और छात्र इंतज़ार कर रहे हैं कि उन्हें अच्छी शिक्षा मिलेगी। अब ये कैसे मिलेगी ये तो सरकार जाने, लेकिन हम बस यही कहेंगे कि जल्द से जल्द इन एलटी चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति दो, सड़कों से इन्हें मुक्ति दो। अब देखिए, इसमें आज की एक न्यूज़ रिपोर्ट भी मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। आप इसे देख के सोचेंगे कि वाकई कितना ज़रूरी है इन शिक्षकों को नियुक्त करना सरकारी विद्यालयों को मैं शिक्षा को सुचारू रूप से चलाने के। अब ये देखिए साहब, क्या हालत है हमारे उत्तराखंड की। देखिए यहाँ पर आज की इस न्यूज़पेपर में हिंदुस्तान ने लिखा है, सरकार नाकाम, जीजीआईसी चंपावत में शिक्षकों की कमी के चलते रखी गई दो शिक्षिकाएं, बेटियां जेब से दे रही शिक्षिकाओं का मानदेय। कितनी शर्म की बात है, जहां एक तरफ लंबी अवधि तक पढ़ाई करके एक शिक्षक भर्ती में एक मेरिट पर अपना स्थान बनाने के बाद जो शिक्षक हैं वो अपने नियुक्ति पत्र के लिए सड़कों पे और रैलियां निकाल रहे हैं, धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, भूख हड़ताल की चेतावनी तक दे रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ स्कूलों में शिक्षक नहीं होने के कारण बच्चे अपनी जेब से पैसा देके टीचर्स को अपॉइंट करा रहे हैं। तो देखिए, ये खबर को थोड़ा सा पढ़ लेते हैं चंपावत की। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ नारे को लेकर सरकार भले ही गंभीर ना हो, लेकिन जीजीआईसी चंपावत की छात्राएं इसकी लाज बचा रही हैं। सालों बाद भी जय जब सरकार जरूरी विषयों के शिक्षक नहीं दे पाई तो छात्राओं ने अपने जेब खर्च में कटौती कर मानदेय पर दो शिक्षिकाएं रख ली। छात्राओं के पैसे जमा करने के बाद शिक्षिकाओं के तय मानदेय में जो कमी रह जाती है उसकी भरपाई अभिभावक संघ करता है। कितनी शर्म की बात है कि जो बच्चे हैं जिन्हें सरकारी विद्यालयों में अच्छी शिक्षा, गुणवत्तापूर्वक शिक्षा की बात की जाती है, उन बच्चों को अपनी जेब से पैसा देना पड़ रहा है। और आप जानते हैं कि उत्तराखंड की बदहाली कैसी है। जीजीआईसी चंपावत में कक्षा 9 से 12वीं तक की चार कक्षाओं में 388 छात्राएं पढ़ रही हैं। पलायन से खाली हो रहे पहाड़ों में छात्रों की ये संख्या उत्साहित करने वाली है, लेकिन ठीक उसके उलट शिक्षकों का आंकड़ा देखने को आ, तो निराशा ही होगी। हिंदी, अंग्रेजी, भौतिक विज्ञान, विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान और गणित जैसे महत्वपूर्ण विषयों तक के लिए शिक्षक नहीं है। स्कूल में प्रवक्ता और एलटी में शिक्षकों के नौ पद स्वीकृत हैं। प्रवक्ताओं में महज गृह विज्ञान में शिक्षिका की तैनाती है। वहीं एलटी संवर्ग में नौ में से केवल तीन पदों पर हिंदी, सामान्य विज्ञान और विज्ञान में शिक्षिकाओं की तैनाती है। अब देखिए, यहाँ पर कुछ लोगों ने कमेंट भी किया है कि जीजीआईसी में शिक्षिकाओं की आ, कमी को लेकर पूर्व सीईओ को पत्र भेजा गया था। दो शिक्षिकाओं की तैनाती की गई, छात्राएं अपनी जेब से इसका खर्चा देती हैं। गिरीश चंद्र जी ये कहते हैं, जो कि पीटीए अध्यक्ष हैं जीजीआईसी के। और दूसरी तरफ शिक्षिकाओं की तैनाती प्रक्रिया चल रही है, सभी बातें शासन की जानकारी में भी हैं, शीघ्र जीजीआईसी में शिक्षिकाओं की तैनाती की जाएगी, ये कहते हैं सीईओ चंपावत। और याद रखिए कि चंपावत जो है हमारे सीएम जो इस वक्त पुष्कर सिंह धामी जी हैं, उनका जो है इस वक्त विधानसभा क्षेत्र भी ये है। और देखिए यहाँ पर छात्रों का क्या कहना है, ये भी आप यहाँ पर ज़रूर देखिए कि छात्र यहाँ पर क्या कह रहे हैं। कक्ष, मैं कक्षा बारह की विज्ञान वर्ग की छात्रा हूँ, जीजीआईसी में शिक्षिकाओं की भारी कमी है, इसी को देखते हुए दो शिक्षिकाओं की अलग से तैनाती की गई है। पॉकेट मनी से प्रतिमाह पचास रुपये स्कूल में जमा करते हैं, मुझे इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए इस तरह की जो खबरें हैं ये कहीं ना कहीं बहुत निराशाजनक हैं उत्तराखंड के लिए। मैं तो यही कहूँगा कि जितने भी हमारे अभ्यर्थी हैं जो कि इस वक्त एलटी भर्ती प्रक्रिया में अपना स्थान बना चुके हैं, उन्हें शीघ्र नियुक्ति दी जाए बिना सोचे समझे, क्योंकि देखिए एक लंबा समय आ, उन सभी अभ्यर्थियों को लगा है तैयारी के दौरान, और न जाने इस वक्त वो अपनी बेरोजगारी में कैसे अपना समय काट रहे हैं, कैसे चला रहे हैं। ऊपर से मानसिक रूप से इस पीड़ा को जो वहन कर रहे हैं, इसकी भरपाई कौन कर पाएगा। और दूसरी तरफ सोचने की बात यह है, जिन शिक्षकों को अपने कक्षा कक्ष में शिक्षण का कार्य करना चाहिए वो सड़कों पर नारेबाजी कर रहे हैं, धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, भूख हड़ताल कर रहे हैं। ये क्या उत्तराखंड ने इसीलिए इन छात्रों को बीएड कराया था, क्या इसीलिए ये एग्ज़ाम की वैकेंसी निकाली हुई थी? तो इस तरह की जो गलत धारणाएं हैं ये नहीं होनी चाहिए। एक और रिपोर्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए, ये वो तमाम तस्वीरें हैं जिनमें ये अभ्यर्थी विधायकों से, विभिन्न मंत्रियों से मुलाकात कर रहे हैं और इनसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि शीघ्र ही जो है इन एलटी चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति दी जाए। आयोग के चक्कर काट रहे हैं। देखिए ये जो परिस्थिति है ये वाकई बहुत ही निंदनीय है, शर्मसार करने वाली है, क्योंकि उत्तराखंड में देखिए ये विभिन्न इलाकों से, विभिन्न क्षेत्रों से जो भी लोग चयनित हुए हैं वो इस तरह से मंत्रियों से, विधायकों से अपनी बात रखने की कोशिश कर रहे हैं कि इस वक्त वो बेरोजगारी के इस आलम में बड़ी मुश्किल से मेहनत करके अपना स्थान इस मेरिट सूची पे बना पाए हैं और उन्हें आवश्यकता है इस रोज़गार की, उन छात्रों के भविष्य को स्वर्णिम बनाने के लिए जो कि इंतज़ार करें। देखिए रात का भी ये एक धरना प्रदर्शन स्थल का एक चित्र है जिसे देख के आप सोच सकते हैं कि कितनी डेडिकेशन के बाद इन शिक्षकों ने इस मंजिल को पाया होगा और आज इन्हें इस इस कदर जो है दर बदर ठोकरें खानी पड़ रही हैं, रैलियां निकालनी पड़ रही हैं। तो ये बहुत शर्म की बात है उत्तराखंड के लिए। मैं तो यही कहूँगा कि शीघ्र से शीघ्र जो है इन एलटी चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति दी जाए सरकार के द्वारा और इनके इस दर्द को समझने की कोशिश की जाए। Thank you so much for watching this video. इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। मैं सब्सक्रिप्शन के लिए इस वीडियो को नहीं बना रहा हूँ, ये सिर्फ उन अभ्यर्थियों के मनोदशाएँ, उनकी परिस्थितियों की एक छोटी सी कोशिश है कि सभी लोगों तक पहुँचाया जाए। धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए।